गाइस, जब भी हम ट्रेड में एंट्री करने की बात करते हैं तो हर कोई यही चाहता है कि उसके पास एक हाई एक्यूरेसी वाला सेटअप हो जो कि छोटे से स्टॉप लॉस में बड़े टारगेट्स वाली ट्रेड उसको दिला सके, एक अच्छा रिस्क रिवॉर्ड वो अपना मेंटेन कर सके। एंड अगर हम SMC ट्रेडर बनना चाहते हैं, Smart Money Concepts के अकॉर्डिंग अपनी एंट्री प्लान करना चाहते हैं, तो कई सारे entry modules, entry setups, entry techniques हमारे सामने आते हैं जो कि हमें एक बहुत ही अच्छी रिफाइंड एंट्री प्रोवाइड कराने में हेल्प करते हैं। ऐसे ही एक बेहतरीन एंट्री सेटअप को इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं जो कि बहुत ही इजी है अप्लाई करने में एंड छोटे से स्टॉप लॉस में हमें काफी अच्छी ट्रेड प्रोवाइड करा सकता है। अब जैसा कि लास्ट वीडियो में हमने डिस्कस किया था एक बहुत ही इजी एंट्री मॉड्यूल को जो कि liquidity sweep पे बेस्ड था, पर इजी होने की वजह से उसकी एक्यूरेसी थोड़ी सी कम थी, अराउंड 60 टू 65% के आसपास। उसी सेम एंट्री मॉड्यूल को अगर हम हल्का सा एडवांस कर देते हैं तो वो हमें और भी बेटर एक्यूरेसी प्रोवाइड करा सकता है। एडवांस करने के लिए बस हमें एक छोटा सा Smart Money Concept वहां पे ऐड करना है जिसको कहा जाता है SCOB. फुल फॉर्म इसकी रहती है Single Candle Order Block. अगर liquidity sweep के साथ हम Single Candle Order Block को लगा के चेकआउट करते हैं तो हमारी एक्यूरेसी काफी ज्यादा बढ़ सकती है और हमारे जो आउटकम निकल के आएंगे वो और भी बेटर हो सकते हैं। जैसा कि हल्का सा एडवांस लेवल पे हम समझने वाले हैं तो कंप्लीट अटेंशन के साथ पूरी बात को सुने। सिर्फ अगर आप वीडियो को 10 मिनट अपने अटेंशन के साथ दे देते हैं तो आपको आराम से ये कंसेप्ट समझ में आ जाएगा। बहुत ही छोटा कंसेप्ट है। उसके बाद तो वैसे भी वीडियो में हम सिर्फ एग्जांपल्स को डिस्कस करेंगे। अदरवाइज अगर आप जल्दबाजी में कंसेप्ट को समझने की कोशिश करते हैं तो हो सकता है आपसे कुछ मिस्टेक हो जाए, उससे आप उसका पूरा बेनिफिट नहीं ले पाएंगे। सो कंप्लीट नॉलेज को ग्रैब करने की कोशिश करें। चलिए सीधा वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले तो Smart Money Concepts के अकॉर्डिंग अगर हमें कोई भी काम करना है तो उसका सबसे पहला स्टेप ही ये हो जाता है कि हमें ट्रेंड आइडेंटिफाई करना आना चाहिए। और Smart Money Concept के अकॉर्डिंग ट्रेंड हम कैसे आइडेंटिफाई करते हैं, एक प्रॉपर स्ट्रक्चर मार्किंग करके कि कैसे स्ट्रक्चर हमारा बिल्डअप होता हुआ नजर आ रहा है। सो let suppose यहाँ पे आपके सामने एक एग्जांपल के लिए डायग्राम पेश है। यहाँ पे आपको क्या देखने को मिल रहा है, मार्केट बार बार लोअर साइड पे break of structure, break of structure करता हुआ चल रहा है। तो कहीं ना कहीं पे ट्रेंड जो हमारा बना हुआ है वो डाउन साइड पे बना हुआ है, जिसको हम लोअर हाइज लोअर लोस का स्ट्रक्चर कहते हैं। सो, इस वीडियो में जो हम एंट्री सेटअप डिस्कस करने वाले हैं उसके लिए आपको एक तो स्ट्रक्चर समझ आना चाहिए, दूसरा liquidity समझ में आनी चाहिए। ये यहाँ पे ये जो काम होता है इस तरह से, ये liquidity जनरेट करने का काम होता है। यहाँ पे भी liquidity जनरेट करने के लिए प्राइस इसके ऊपर गया है, पर तीनों केस में बस यही डिफरेंस है कि यहाँ पे प्राइस ऊपर कंटिन्यू निकलता रहा इंड्यूसमेंट के ऊपर और ऑर्डर ब्लॉक के आसपास जाके वापस लौटा। यहाँ पे हल्का सा ऊपर जाके वापस नीचे आ गया, यहाँ पे थोड़ा और ऊपर जाके वापस नीचे आया। बस यही मेन डिफरेंस है तीनों केस में।
अब यहाँ पे ये जो इंड्यूसमेंट इस तरह से हमें देखने को मिलते हैं, अभी फिलहाल हम ऑर्डर ब्लॉक वाले केस की बात नहीं कर रहे हैं इस वीडियो में। यहाँ पे ये जो इस तरह के इंड्यूसमेंट देखने को मिलते हैं जहां पे इंड्यूसमेंट कलेक्ट करके प्राइस इमीडिएटली रिवर्स कर देता है, सेम डायरेक्शन में कंटिन्यू करना चालू कर देता है। यहाँ पे भी इंड्यूसमेंट कलेक्ट करके सेम डायरेक्शन में कंटिन्यू करना चालू कर दिया। अब ये जो इंड्यूसमेंट बेसिस पे हमें जो मूव्स देखने को मिलते हैं, इन मूव्स को हम ये जो नीचे के साइड के मूव्स होते हुए नजर आए हैं ट्रेंड के कंटिन्यूएशन में, इनको हम कैसे पकड़ सकते हैं, उसके लिए एक सबसे इजी और बेसिक तरीका तो मैंने आपको लास्ट वाली वीडियो में शेयर कर दिया था, जहां पे liquidity sweep एंट्री मॉड्यूल हमने डिस्कस किया था। वहां पे हमें डायरेक्टली यहां पे जैसे ही प्राइस डाउन साइड पे चलता हुआ जा रहा है तो अपने इंटरनल किसी हाई को ब्रेकआउट करेगा, तो उस टाइम पे हमें यहाँ पे एक सेल की अपॉर्चुनिटी बन सकती है। ये हमने पिछले वाले एंट्री मॉड्यूल में डिस्कस किया था। अब यहां पे हम उसको थोड़ा सा एडवांस करने वाले हैं। इस तरह से एक कंसेप्ट होता है स्मार्ट मनी का जिसको कहा जाता है SCOB. फुल फॉर्म इसकी रहती है Single Candle Order Block. अब ये जो यहाँ पे इस तरह के पार्ट बन रहे हैं, इसको अगर हम जूम करके कैंडलस्टिक पिक्चर से समझने की कोशिश करें तो ये इस टाइप से अगर आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा तो SCOB यहाँ पे अप्लाई होता हुआ नजर आ रहा है। जिनको नहीं समझ आया है वापस से एक बार समराइज कर देता हूं कि यहाँ पे प्राइस में liquidity sweep होता हुआ नजर आया, liquidity जनरेट होती हुई नजर आई इंड्यूसमेंट के जरिए। उस टाइम पे अगर इस टाइप की कैंडलस्टिक्स हमें देखने को मिल रही है तो मतलब वहां पे Single Candle Order Block बनता हुआ नजर आ रहा है। और ये SCOB को समझना बहुत ही आसान होता है। तीन पॉइंट्स के अंदर सिर्फ हम इस SCOB को समझने वाले हैं। अब सबसे पहला पॉइंट जो SCOB के लिए जरूरी होता है कि तीन कैंडल के अंदर में 90% ऑफ द टाइम ये तीन कैंडल के अंदर में ये फॉर्म होता हुआ नजर आता है। कभी-कभी रेयर केस होते हैं, उनको भी हम डिस्कस करेंगे, जहां पे चार से पांच कैंडल्स हमें देखने को मिल जाती हैं। मोस्टली तो पर ये तीन कैंडल्स में ही फॉर्म होता हुआ नजर आता है। उसके बाद दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या होता है, लेट सपोज हम यहाँ पे अभी डाउन ट्रेंड का एग्जांपल देख रहे थे, तो उसमें जब भी प्राइस इंड्यूसमेंट करेगा तो कहां पे करेगा, इस तरह से यहाँ पे एक कोई स्विंग लगी होगी, उसको इंड्यूस करेगा तो कहां पे करेगा, ऊपर की साइड पे इंड्यूस करके फिर इस तरह से यहाँ पे फॉल करेगा। ये हमारा इंड्यूसमेंट वाला लेवल था, तो इस तरह से यहाँ पे स्वीप करके फॉल करेगा। तो यहाँ पे हम नीचे से चलते चलते कंटिन्यू आ रहे हैं, तो ये जो ग्रीन कैंडल यहाँ पे बनती हुई आ रही है, इस तरह से हम यहाँ पे मूव करते हुए आ रहे हैं, तो ये जो यहाँ पे ग्रीन कैंडल बनी लास्ट वाली, इसके ऊपर यहाँ पे नेक्स्ट कैंडल जानी चाहिए, यानी इसके ऊपर जितने भी लोगों के स्टॉप लॉस वगैरह थे ये यहाँ पे liquidity कलेक्ट होनी चाहिए इसके ऊपर। भले ही कैंडल की बॉडी जाए या फिर कैंडल की विक जाए, उससे हमें कोई भी मतलब नहीं है। एक बार मैं आपको करके भी दिखा देता हूं, अगर ये इस तरह से भी होती यहाँ पे तो भी ये कंफर्म माना जाता कि हाँ यहाँ पे इस कैंडल के ऊपर यहाँ पे अगली कैंडल का कोई भी पार्ट जाता हुआ नजर आया हो, चाहे विक हो चाहे यहाँ पे बॉडी हो, पर जाना जरूरी है। थर्ड क्राइटेरिया हो जाता है कि ये जो सेकंड वाली कैंडल लगी है जिसने हमारी liquidity यहाँ पे स्वीप करी है, तो ये liquidity sweep करने वाली कैंडल का जो एग्जैक्ट लो लगा होगा उसके नीचे नेक्स्ट वाली कैंडल क्लोज करनी चाहिए, क्लोजिंग जरूरी है। तो ये हमारा थर्ड वाला पॉइंट हो जाता है कि जो थर्ड कैंडल बनने वाली है वो liquidity sweep करी हुई कैंडल के लो के नीचे क्लोज करनी चाहिए। इसमें हमें कैंडल की बॉडी की जरूरत पड़ेगी क्योंकि हम क्लोजिंग यहां पे चेकआउट करने वाले हैं। पहले यहां पे इस वाले में हमें क्लोजिंग की जरूरत नहीं थी, तो यानी कि अगर ये यहां पे इस तरह से होता, लेट सपोज ये यहां पे इस तरह से होता, तो फिर ये यहां पे वैलिड नहीं माना जाता।
भले ही उसकी विक उसके नीचे जाती हुई नजर आई, पर ये यहाँ पे वैलिड नहीं माना जाता, इसमें हमें प्रॉपर क्लोजिंग की जरूरत पड़ेगी। तो हमें लो के नीचे क्लोजिंग चाहिए, भले ही एक पॉइंट से भी उसके लो के नीचे क्लोज हुआ हो। अब जैसे ही यहाँ पे इसका हाई यहाँ पे स्वीप हो गया और इसके नीचे यहाँ पे मार्केट ने क्लोज कर दिया अगली कैंडल ने, तो इंपॉर्टेंट कैंडल हमारी कौन सी हो जाती है, ये मिडिल वाली कैंडल। इसको हमें इस तरह से मार्क कर लेना है। ये हमारा बन जाता है Single Candle Order Block. अब इसको यूज किस तरह से करना है कि फॉर एग्जाम्पल आगे कोई भी कैंडल बनती है, यहाँ पे अगली कैंडल बनती है, वो डायरेक्टली ऊपर आके इस पर टैप करती है। तो जैसे ही वो टैप करेगी यहाँ पे, तो हमारे लिए यहाँ पे एक सेल की अपॉर्चुनिटी बनेगी, जहां पे इसके ऊपर हमारा स्टॉप लॉस रहेगा इस कैंडल के हाई के हल्का सा ऊपर, और यहां से हम एक सेल की अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। और ये जो मूव होता हुआ नजर आया है, हो सकता है इसके बाद जो यहाँ पे फोर्थ कैंडल बने, अगली ही कैंडल वो इस पर टैप कर दे, तो वहां पे भी हम इमीडिएटली सेल कर सकते हैं इसके ऊपर स्टॉप लॉस डाल के। अब SCOB के कुछ वेरिएशंस को हम चेकआउट करने वाले हैं। जैसा मैंने आपसे कहा था कि मैक्सिमम टाइम तो ये तीन कैंडल्स में कंप्लीट हो जाता है, पर कभी-कभी चार से पांच कैंडल्स इसमें लग जाती हैं, तो वो कब हमें देखने को मिलती हैं, उन वेरिएशंस को हम यहाँ पे समझने वाले हैं। एक बार इस SCOB वगैरह को यहाँ पे हटा देते हैं। और फॉर एग्जाम्पल जैसा मैंने आपसे कहा था कि दो इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। एक पहली कैरेक्टरिस्टिक तो यह है कि इसके ऊपर यहाँ पे liquidity sweep होनी चाहिए और इसके नीचे यहाँ पे क्लोजिंग होनी चाहिए। तो मान लेते हैं कि यहाँ पे liquidity तो स्वीप हो गई, पर इसके नीचे क्लोजिंग नहीं हो पाई। इस तरह से हमें यहाँ पे ये कैंडल देखने को मिल रही है जिसने ऊपर ही क्लोज कर दिया, नीचे क्लोज नहीं कर पाई। तो यहाँ पे फिर हमें क्या करना है, अगली कैंडल का हमें वेट करना है जो फोर्थ कैंडल यहाँ पे बनेगी। और फोर्थ कैंडल में क्या जरूरी है कि फोर्थ कैंडल ऐसी होनी चाहिए जो ये थर्ड वाली कैंडल के लो के नीचे क्लोज कर दे, इस तरह की होनी चाहिए फोर्थ कैंडल, क्योंकि अब हमारे लिए ये वाला लो जरूरी नहीं है, अब हमारे लिए ये वाला लो जरूरी हो चुका है। इसके नीचे जैसे ही क्लोजिंग हो जाएगी तब हमें फिर क्या करना है, बीच वाली कैंडल को मार्क ना करते हुए ये जो हमारी जिस कैंडल के लो के नीचे हम आए हैं इसको पूरा ऐसे मार्क कर लेना है। ये बन जाएगा हमारा SCOB, इसको फिर हम नाम दे सकते हैं SCOB का। और सिमिलर प्रोसेस रहेगा कि जैसे हम इसके नीचे आ चुके हैं, भले ही इसके बाद जो अगली फिफ्थ कैंडल बनने वाली है वो इस पर वापस से टैप कर ले, तो हम यहाँ पे सेल की अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। स्टॉप लॉस पिछले वाले केस में हमने क्या रखा था, इमीडिएटली कैंडल के ऊपर, पर इस वाले केस में हमारा स्टॉप लॉस क्या हो जाएगा, जो हमारी मेन कैंडल थी उसके हाई के ऊपर। अब इसके बाद नेक्स्ट वेरिएशन को चेकआउट करते हैं, जहां पे सपोज कर लेते हैं कि प्राइस ने फोर्थ कैंडल जो बनती हुई नजर आई, इसने यहां पे नीचे जाने की जगह ऊपर चली गई यहां पे इस तरह से, और इसको कलर हम दे देते हैं ग्रीन कलर। यहां पे ये ऊपर चली गई, यानी हुआ क्या यहाँ पे कि हम वेट कर रहे थे कि इसकी liquidity sweep हो चुकी है, अब इसके नीचे हमें क्लोजिंग चाहिए। तो इस कैंडल ने तो क्लोजिंग नहीं दी और अगली कैंडल ने भी क्लोजिंग नहीं दी और बल्कि वो ऊपर चली गई, जहां पे कैंडल का ये जो थर्ड वाली कैंडल है इसके हाई के ऊपर ही वो निकल गई। तो फिर हमें यहाँ पे क्या करना है, वापस से वही प्रोसेस अप्लाई करना है जो हमने पहले किया था कि हम अब यहाँ पे क्या देख रहे हैं कि यहाँ पे liquidity sweep होती हुई नजर आई है इस तरह से। तो अब हमें इसके नीचे यहाँ पे क्लोजिंग चाहिए इस तरह से। ये हमारा इंपॉर्टेंट यहाँ पे लो लग जाएगा, इसके नीचे जो भी इसका लो होगा इस वाली ग्रीन कैंडल का, इसके नीचे हमें यहाँ पे क्लोजिंग चाहिए। तो पहले हम यहाँ पे ढूंढ रहे थे, अब हमें यहाँ पे ढूंढना है वो चीज, यानी आगे शिफ्ट हो चुका है मामला क्योंकि वापस से हमने हाई को यहाँ पे क्रॉस कर दिया है। सो अब फॉर एग्जाम्पल अगली कैंडल जो बनती है वो इस तरह से यहाँ पे बनती है और इसके लो के नीचे यहाँ पे क्लोज कर देती है, तो फिर ये हमारा पैटर्न कंफर्म हो जाएगा। इस तरह से सपोज ये हमें देखने को मिलता है यहाँ पे।
तो इसमें हमने यहाँ पे क्या देखा कि इस वाली जो रेड वाली कैंडल थी इसकी यहाँ पे liquidity sweep होती हुई नजर आई नेक्स्ट कैंडल की तरफ से। उस नेक्स्ट कैंडल के लो के नीचे अगली कैंडल ने यहाँ पे क्लोज कर दिया। तो ये हमारा कंप्लीट तीन कैंडल का यहाँ पे SCOB बनता हुआ नजर आया। इसमें फिर हमें क्या करना है, बीच वाली कैंडल को यहाँ पे मार्क कर लेना है इस तरह से, और ये पूरा हमारा SCOB रहेगा, इसको हमें नाम दे देना है SCOB का, SCOB। और फिर सिमिलर प्रोसेस है कि इसके नीचे प्राइस निकलेगा यहाँ पे और जैसे ही इस पर टैप करेगा इसके ऊपर हमारा स्टॉप लॉस रहेगा और यहाँ पे हम सेल की अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। सो, जैसा कि हमने देखा कि यहाँ पे जब प्राइस अपने स्ट्रक्चर की liquidity sweep कर रहा होगा, liquidity ग्रैब करता हुआ नजर आ रहा होगा, उस टाइम पे अगर इस टाइप की कैंडल स्टिक पैटर्न बन जाती है, यहाँ पे Single Candle Order Block हमारे सामने आ जाता है, तो उसके अकॉर्डिंग हम सेल कर सकते हैं, जहां पे प्रॉपर स्टॉप लॉस और प्रॉपर हमें यहाँ पे एंट्री का मौका मिल जाएगा। और काफी अच्छे रिस्क रिवॉर्ड इसमें देखने को मिलते हैं। बहुत ही छोटे स्टॉप लॉस में हमारा काम हो जाता है क्योंकि टॉप के आसपास हम यहाँ पे सेल की अपॉर्चुनिटी देख रहे होंगे। तो ये जो SCOB रहता है इसका खुद का कुछ काम नहीं रहता, पर अगर liquidity के साथ हमने इसको ऐड कर लिया तो दोनों को मिला के काफी ज्यादा यहाँ पे पावरफुल सेटअप बन जाता है। एक तो यहाँ पे दो तरह से liquidity sweep होती हुई नजर आ रही है। एक तो यहाँ पे पूरे स्ट्रक्चर की मार्केट ने liquidity sweep करी है, उसी के साथ साथ जैसा हमने कैंडल को जूम करके देखा था, यहाँ पे ये जो फर्स्ट कैंडल बनी उसकी भी यहाँ पे प्राइस पहले liquidity sweep करेगा। तो यहाँ पे दो तरह से liquidity sweep होती हुई नजर आ रही है, पूरे स्ट्रक्चर की भी liquidity sweep हो रही है और यहाँ पे कैंडल्स की भी liquidity sweep होती हुई नजर आ रही है। इसीलिए ये सेटअप काफी पावरफुल हो जाता है जब liquidity के साथ साथ हम SCOB लगा के चेकआउट कर लेते हैं। अब एक एग्जांपल हम बुलिश साइड का भी देख लेते हैं। पहले हमने सेलिंग की अपॉर्चुनिटी देखी थी, यहाँ पे बुलिश साइड में हमें स्ट्रक्चर क्या देखना है, हायर हाइज हायर लोज का स्ट्रक्चर होना चाहिए। तो जब भी हम अप ट्रेंड में बने हुए रहते हैं तो एवरी टाइम वहां पे जब इंटरनल लो हमें ब्रेकडाउन होता हुआ नजर आता है तो वहां पे एक liquidity जनरेट होने का काम होता है। तो ये जो इस तरह से यहाँ पे पार्ट निकला है, ये जो इस तरह से पार्ट निकला है, इसके साथ साथ अगर हम यहाँ पे SCOB कैंडल स्टिक को लगा के चेकआउट कर लेते हैं, SCOB कंसेप्ट को लगा के चेकआउट कर लेते हैं, तो हमें एक बेस्ट अपॉर्चुनिटी बन जाती है एक अच्छी एंट्री करने की और छोटे से स्टॉप लॉस में बहुत अच्छा रिस्क रिवॉर्ड हम कैप्चर कर सकते हैं। तो बाकी बातें यहाँ पे भी सिमिलर है कि जैसे यहाँ पे कभी-कभी तो आपको देखने को मिलेगा कि प्राइस ने इंड्यूसमेंट करा और सीधा ऑर्डर ब्लॉक के पास गया और वहां से एक स्ट्रेंथ लेता हुआ नजर आया वापस से सेम डायरेक्शन में कंटिन्यू करने की। पर कभी-कभी आपको क्या देखने को मिलेगा कि ऑर्डर ब्लॉक लेट सपोज यहाँ पे था, ऑर्डर ब्लॉक तक ना जाते हुए उसके पहले से ही इंड्यूसमेंट क्रिएट करके प्राइस ऊपर निकलना चालू कर देता है। यहाँ पे भी सिमिलरली इंड्यूसमेंट क्रिएट करा और प्राइस वापस से ऊपर निकलना चालू कर दिया जब यहाँ के सारे लोगों के स्टॉप लॉस क्लियर हो गए। इस तरह से यहाँ पे सारे लोगों के स्टॉप लॉस क्लियर हो गए। तो इस केस में आप में से काफी सारे लोगों की क्वेरीज भी बनी हुई थी कि कभी-कभी ऑर्डर ब्लॉक के पास हमारा प्राइस आता ही नहीं है, पहले से ही शूटअप हो जाता है, तो उस केस में हम कैसे एंट्री प्लान कर सकते हैं। तो ये उस टाइम पे बेस्ट तरीका हो जाता है। यहाँ पे जो स्ट्रक्चर की पूरी liquidity sweep हो रही है वो तो हो ही रही है, उसी के साथ साथ जो ये SCOB लगता हुआ नजर आ रहा है इसको अब हम वापस से चेकआउट कर लेते हैं कि यहाँ पे किन बातों का हमें ध्यान रखना था जिससे कि तीनों पॉइंट्स हमारे एकदम क्लियर हो जाएं। दो मेन पॉइंट्स रहते हैं और एक तो सिंपल सा नॉर्मल कैरेक्टरिस्टिक है कि तीन कैंडल या चार कैंडल पांच कैंडल में ये हमें देखने को मिल जाता है, जहां पे 90% ये थर्ड कैंडल के अंदर में ही कंप्लीट हो जाता है। और बाकी दो इसकी मेन कैरेक्टरिस्टिक रहती हैं। जैसे अब हम यहाँ पे बुलिश केस को देखने वाले हैं कि अपसाइड की ट्रेड हम कैसे एंजॉय कर सकते हैं।
तो यानी हमारा क्या होगा कि इस तरह से हम ऊपर गए होंगे, वापस नीचे आए, यहाँ पे इंड्यूसमेंट कलेक्ट करेंगे इस तरह से और वापस यहाँ से प्राइस शूट अप होगा। इस तरह का कुछ हमें देखने को मिलेगा। तो यानी कि प्राइस पहले ऊपर से गिरता हुआ आ रहा है यहाँ पे, उसके बाद यहाँ से टर्न अराउंड हो रहा है, यहाँ से ऐसे गिरता हुआ आएगा, फिर यहाँ से ये स्ट्रक्चर बनेगा, फिर यहाँ से टर्न अराउंड होता हुआ नजर आएगा। अगर इस तरह से ये हमें ध्यान नहीं रहता है तो इसको याद रखने के लिए हम ये समझ सकते हैं कि प्राइस एक्शन में जो कैंडल स्टिक्स पैटर्न होते हैं उसमें एक पैटर्न होता है इवनिंग स्टार पैटर्न, जो इस तरह का हमें देखने को मिलता है, वो भी तीन कैंडल स्टिक से ही सेम बनता है। और उसी तरह से एक मॉर्निंग स्टार पैटर्न होता है। अगर आपको नहीं पता है तो गूगल पे सर्च कर लेना मॉर्निंग स्टार पैटर्न और इवनिंग स्टार पैटर्न, ये कुछ उस टाइप का ही हमें देखने को मिलता है। बस यहाँ पे थोड़े से वेरिएशंस होते हैं, liquidity वगैरह और इंड्यूसमेंट वगैरह के टाइम पे हमें देखना होता है। और ये बात पहले भी हमने कई बार वीडियोस में डिस्कस करी है, कई बार आपसे ये बात मैं कह चुका हूं कि जो Smart Money Concepts हैं वो नॉर्मल प्राइस एक्शन का ही एक मॉडिफाइड रूप है, विकसित रूप है, जिससे कि हमें और बेटर एज मिल सके। तो सिर्फ कैंडल्स को याद रखने के लिए आप मॉर्निंग स्टार और इवनिंग स्टार समझ सकते हैं, कहां पे करना है कहां नहीं करना है, liquidity वगैरह क्या होती है, उस सब के लिए आपको SMC की समझ होनी चाहिए। यहाँ पे आपको क्या देखने को मिला, प्राइस इस तरह से गिरता गिरता आया, उसके बाद एक जो यहाँ पे रेड कैंडल बनाई उसके लो के नीचे यहाँ पे प्राइस जाना चाहिए, यानी इस तरह से गिरता गिरता आए और एक यहाँ पे अगली कैंडल उसका यहाँ पे नीचे लो काटे, उसके बाद ऊपर आना चालू करे प्राइस, और ये जो यहाँ पे एग्जैक्ट हाई लगाया है इस हाई के ऊपर हमें यहाँ पे क्लोजिंग चाहिए। पहले ये उल्टा था, एक्स मैंने इस तरह से बनाया था, सी नीचे बनाया था, आपको ध्यान होगा। अब ये उल्टा हो चुका है, नीचे की हमें यहाँ पे liquidity sweep चाहिए, एकदम लास्ट तक के हमें स्टॉप लॉस यहाँ पे क्लियर चाहिए। फिर उसके बाद प्राइस ऊपर निकलना चालू कर रहा है, क्योंकि हम क्या चाह रहे हैं, बुलिश साइड की ट्रेड कैप्चर करना चाह रहे हैं। तो गिरते हुए आए, उसके बाद प्राइस ऊपर निकलना चालू करा और अगली कैंडल इसके ऊपर यहाँ पे क्लोज करनी चाहिए, जहां पे इस वाली कैंडल में हमें बॉडी की जरूरत पड़ेगी। तो इस तरह से अगर ये हो जाता है तो यहाँ पे ये हमारा सेटअप कंप्लीट हो जाता है। अगर ये इस तरह से नीचे रहता है, यहाँ पे इसके हाई के ऊपर, एकदम हाई के ऊपर हमें क्लोजिंग चाहिए, भले ही एक पॉइंट ऊपर क्लोजिंग हो, पर अगर इस तरह से ये हो जाता तब ये यहाँ पे वैलिड नहीं होता, फिर हमें वही वेरिएशन यहाँ पे ट्राई करने पड़ते, अगले कैंडल को यहाँ पे चेकआउट करना होता। लेट सपोज अगली कैंडल अब इस तरह से बन जाती है, यहाँ पे इसको एक बार हटा देते हैं। अगली कैंडल अगर इस तरह से बन जाती, ये वाला हाई हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि इसके ऊपर तो हम क्लोज ही नहीं कर पाए, तो अब ये वाला हाई हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता, इस तरह से इसके ऊपर क्लोजिंग हो जाती, तब फिर हम यहाँ पे इस वाली कैंडल को SCOB मार्क कर लेते। जिस भी कैंडल के हाई के ऊपर हम क्लोज कर रहे हैं उसको हमें एज अ SCOB मार्क करके यहाँ पे मार्क कर लेना है। फिर वही सेम कहानी है कि प्राइस जैसे ही इस पर टैप करेगा हम बाइंग की अपॉर्चुनिटी देखेंगे, यहाँ पे, यहाँ पे कहीं पे बाय करेंगे हम, और स्टॉप लॉस जो हमारा रहेगा वो मेन वाली कैंडल के लो के नीचे रहेगा। अगर इस टाइप का चार कैंडल पांच कैंडल में बन रहा है तब भी हमारा स्टॉप लॉस मेन वाले लो के नीचे ही रहेगा, और तीन कैंडल में बन जाता है तब तो वैसे भी इसके नीचे ही हमारा रहना है स्टॉप लॉस। और लेट सपोज अगर वहां पे पहले वाला ही केस होता है इस तरह से, तो उसमें हमें क्या करना होता कि यहाँ पे हमारा ये इस तरह से मार्क होता है SCOB, यहाँ पे जैसे प्राइस इसके ऊपर निकला, यहाँ पे टैप करा, यहाँ पे हम बाइंग की अपॉर्चुनिटी देखते हैं और यहाँ पे हमारा स्टॉप लॉस रहता है इसके हल्का सा कुछ पॉइंट्स नीचे।
कभी-कभी आपको वही देखने को मिलेगा कि अगली फोर्थ कैंडल इस पर टैप कर दी, अगर कंप्लीट सेटअप बनता हुआ नजर आ रहा है तो हम यहीं पे बाय कर लेंगे और यहाँ पे स्टॉप लॉस रख देंगे और कंटिन्यू हम ट्रेड को एंजॉय कर सकते हैं। अब जैसा कि रियल चार्ट्स पे हम आ चुके हैं प्रैक्टिकल एग्जांपल्स को देखने के लिए, जिससे कि हमारे माइंड में कंसेप्ट और भी क्लियर हो जाए। बैंक निफ्टी के चार्ट पे हम डिस्कस कर रहे हैं 15 मिनट टाइम फ्रेम पे। एकदम रिसेंट ये चार्ट है, इसके आगे कोई भी चार्ट हमारा अवेलेबल नहीं है, जैसा कि आप चेकआउट कर सकते हैं। अभी मार्केट लाइव चल रहा है, आज डेट है फोर्टीन्थ मई, जहां पे फिन निफ्टी की एक्सपायरी पे एकदम साइडवेज मार्केट हमें देखने को मिल रहा है। तो इसीलिए मैंने सोचा कि आपसे एक इंपॉर्टेंट डिस्कशन यहाँ पे कर लिया जाए, कुछ इंपॉर्टेंट लर्निंग्स को हम डिस्कस कर लें, क्योंकि मार्केट में तो कोई खास एक्शन हमें देखने को नहीं मिल रहा है। सबसे पहले हमें क्या करना है, जैसे आंखों से देखकर यहाँ पे हमें समझ में आ रहा है कि ट्रेंड जो है लोअर हाइज लोअर लोज का बना हुआ है, तो डाउन ट्रेंड में हम चलते हुए जा रहे हैं। अगर इस तरह से हमें समझ में नहीं आता है तो Smart Money Concept के अकॉर्डिंग हम मार्क कर सकते हैं। कोई भी एक बड़ी स्विंग को हमें यहाँ पे मार्क कर लेना है इस तरह से, जहां पे हाइज और लोज को हमें मार्क कर लेना है। ये इस तरह से हमारा ग्रीन कलर से हाई हो गया और नीचे रेड कलर से लो हो गया। तो आपको यहाँ पे क्या देखने को मिल रहा है, एक बार मैं यहाँ पे जूम कर देता हूं अच्छे से। यहाँ पे आपको क्या देखने को मिल रहा है, प्राइस ने लो को ब्रेक डाउन कर दिया, उसके बाद लो को ब्रेक डाउन करने के बाद प्राइस वापस से ऊपर गया। तो यहाँ पे एक इंड्यूसमेंट होता हुआ नजर आ रहा है, जहां पे लो को ब्रेक डाउन कर रहा है तो हम क्या करेंगे, सेल की अपॉर्चुनिटी यहाँ पे देखेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे एक इंड्यूसमेंट होता हुआ हमारा नजर आया है। यहाँ पे हमें चेकआउट करना है कि क्या हमें कोई SCOB देखने को मिल रहा है क्या। तो यहाँ पे SCOB हमें देखने को नहीं मिल रहा है, क्योंकि जो पहली कैंडल ही हमारी लगती हुई नजर आई इस तरह से, इसके ही हाई को हमने क्रॉस नहीं किया है। SCOB कब लगता हुआ नजर आता है, जब ये जो ग्रीन कैंडल हमें देखने को मिली है इसके हाई के ऊपर कोई कैंडल जाती, liquidity यहाँ पे कलेक्ट करने इस तरह से, फिर उसके नीचे हम यहाँ पे क्लोज करते। तो नीचे यहाँ पे क्लोजिंग तो करी है अगली वाली कैंडल ने, पर यहाँ पे liquidity sweep होती हुई नजर नहीं आई। तो फर्स्ट वाली कंडीशन यहाँ पे उस तरह से टिक होती हुई नजर नहीं आ रही है। उसके बाद हमें आगे चलना है। अब जैसा हमें पता है कि ट्रेंड हमारा डाउन ट्रेंड में चल रहा है, तो एवरी टाइम जब यहाँ पे हाई स्वीप होता हुआ हमारा नजर आएगा तब हमें वहां पे एक liquidity sweep या इंड्यूसमेंट हम कह सकते हैं, वो हमें देखने को मिलेगा। वापस से प्राइस यहाँ पे नीचे निकला, वापस यहाँ पे ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर हमने किया, नीचे आए, वापस ऊपर गए, वापस नीचे आए। तो ये हमारी एक स्विंग लगी हुई है। तो जैसे ही प्राइस इसके ऊपर गया, यहाँ पे वापस से हमें एक इंड्यूसमेंट देखने को मिल रहा है। इस तरह से मैं आपके लिए यहाँ पे मार्क भी कर देता हूं और इसको हम नाम दे देते हैं इंड्यूसमेंट का। तो इंड्यूसमेंट होते ही हमें वापस से अलर्ट हो जाना है, वापस से चेक करना है कि क्या यहाँ पे कोई SCOB हमें देखने को मिल रहा है। अच्छे से जूम करके चेकआउट करना है जिससे कि कैंडल के हाई लो हमें अच्छे से देखने को मिल सके। सबसे पहले यहाँ पे जो पहली कैंडल लगती हुई नजर आई, इसके ऊपर मार्केट गया, पहली क्राइटेरिया यहाँ पे टिक हो गया, पहली कंडीशन टिक हो गई। नीचे आए, पर इसके कैंडल का लो जो लगा हुआ था इसके नीचे अगली कैंडल यहाँ पे क्लोज नहीं करी, क्योंकि काफी बड़ी कैंडल हमें देखने को मिल रही है। तो दूसरा क्राइटेरिया यहाँ पे फेल होता हुआ नजर आया, दूसरी कंडीशन अप्लाई नहीं हो रही। अब उसके आगे अगली कैंडल को हमें चेकआउट करना है कि क्या उसके लो के नीचे हम क्लोज कर पाए, तो नहीं कर पाए, वो क्राइटेरिया भी हमारा फेल हो गया। उसके बाद जैसा मैंने आपसे एक वेरिएशन डिस्कस किया था, सेकंड वेरिएशन, कि प्राइस उसके ऊपर निकलना चालू कर दिया, तो हमें वापस से सेम प्रोसेस को फर्स्ट कंडीशन से रिपीट करना है। जैसा यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, वापस से प्राइस यहाँ पे इसके ऊपर की liquidity sweep करा, पर वापस से इसके नीचे क्लोज नहीं कर पाए, तो यहाँ पे भी ये अप्लाई होता हुआ नजर नहीं आ रहा। फिर और आगे हमें चेकआउट करना है, अच्छे से जूम करके देख लेते हैं।
अब अगली कैंडल कौन सी है? ये रेड वाली कैंडल हमारी अगली कैंडल है। इसके हाई के ऊपर भी मार्केट ने यहाँ पे स्वीप करा है, तो यहाँ की liquidity भी हटाई है और ये जो हमारी कैंडल बनना चालू हुई इसके नीचे अगली कैंडल ने यहाँ पे क्लोज भी करा है आके। तो यहाँ पे ये तीन कैंडल्स में हमारा सेटअप जो है कंप्लीट होता हुआ नजर आ रहा है इस तरह से ये तीन कैंडल्स में। दोबारा से रिपीट कर देता हूं कि यहाँ पे इसके ऊपर गए तो मार्केट ने यहाँ पे स्वीप करा, ये जो कैंडल लगी इसके लो एग्जैक्ट लो ये लगा और इसके नीचे यहाँ पे क्लोज भी होता हुआ नजर आ रहा है। तो जैसे मैंने आपको समझाया था एक्स और सी करके मार्क करके, सी मतलब क्लोज और एक्स मतलब यहाँ पे liquidity sweep हुई है सिंपली। तो हमें क्या करना है, यहाँ पे फटाफट से इसको मार्क कर लेना है, कौन सी कैंडल को, बीच वाली कैंडल को, और इसको नाम दे देंगे हम स्कोप का, SCOB, इस तरह से मार्क कर लेना है। और उसके बाद जैसे ही अगली कैंडल ने यहाँ पे आप देख सकते हैं इस पर टैप करा तो एग्जैक्टली यहाँ पे हमें सेल करना है, स्टॉप लॉस हमारा इसके ऊपर रहेगा और टारगेट हम अपने हिसाब से यहाँ पे प्लान कर सकते हैं। According to smart money concept target जो हमारा रहता है वो जो रिसेंट हमारा स्विंग लगा हो यहाँ पे, रिसेंट जो हमारा लो लगा हो उसके आसपास तक रहता है। पर मैं पर्सनली इसमें क्या करता हूं, एटलीस्ट मिनिमम 1:3 तो हमें चाहिए ही चाहिए, तभी हमें ट्रेड प्लान करना है, या एटलीस्ट हमें 1:3 तक के लिए तो वेट करना ही करना है, उससे पहले हमें एग्जिट नहीं करना है, अदरवाइज रिस्क रिवॉर्ड हमारा प्रॉपर नहीं रहेगा तो हम प्रॉफिट में नहीं आ पाएंगे। क्योंकि कितना ही अच्छा सेटअप, कितनी ही अच्छी स्ट्रेटेजी हम डिस्कस कर लें, कभी ना कभी तो हमारे स्टॉप लॉस हिट होंगे, तो उन स्टॉप लॉस से रिकवर करके, अपने ब्रोकरेज चार्जेस से रिकवर करके और हम प्रॉफिट में बने रह सके, कुछ ग्रीन में बने रह सके, तो उसके लिए एक प्रॉपर रिस्क रिवॉर्ड हमें मेंटेन करना जरूरी है। तो मिनिमम 1:3 मेंटेन करना है और हम चाहें तो वहां पे अच्छे से ट्रेल करते हुए यहाँ पे स्विंग लो के आसपास तक भी इसको यहाँ पे प्लान कर सकते हैं टारगेट को। एक बार मैं आपको यहाँ पे प्लेस करके भी दिखा देता हूँ कि इस तरह से यहाँ पे हमारी एंट्री होती और इसके ऊपर हमारा हल्का सा कुछ पॉइंट छोड़ के हमारा स्टॉप लॉस रहता और फिर हम यहाँ पे नीचे इस तरह से टारगेट एंजॉय कर सकते हैं। इस तरह से यहाँ तक का हमारा टारगेट रहता है स्विंग के आसपास तक का, जो कि यहाँ पे 1:3.6 के आसपास हमें देखने को मिल रहा है। क्या हमें टारगेट अचीव होता हुआ नजर आया? बिल्कुल हाँ, आगे जाके हमें बहुत अच्छा फॉल देखने को मिला, उसके बाद टारगेट काफी अच्छा अचीव होता हुआ नजर आ रहा है। तो इस तरह से हम आगे भी फिर ट्रेल करते हुए प्लान कर सकते हैं। चाहे तो जैसे यहाँ पे यहाँ पे टारगेट अचीव हो गया तो उसके बाद कुछ यहाँ पे हल्का सा प्रॉफिट वगैरह में ट्रेल कर लिया या कॉस्ट के आसपास ट्रेल कर लिया, फिर हम आगे की रैली भी एंजॉय कर सकते हैं। और जैसा मैंने आपसे कहा था अभी थोड़ी देर पहले कि यहाँ पे 1:7, 1:8 के आसपास तक भी काफी अच्छे मूव हमें देखने को मिल जाते हैं। यहाँ तो बहुत ही अच्छा फॉल हमें देखने को मिला, जो कि 1:11 के आसपास आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे 1:11 के आसपास ऑलमोस्ट वन वे फॉल हमें देखने को मिला। तो 1:11 तो खैर मैं ये बात जानता हूं कि हर कोई यहाँ पे कैप्चर नहीं कर पाएगा, बहुत कम लोग कर पाते हैं। तो 1:3 भी अगर हम कर लेते हैं, ये टारगेट भी छोड़ो, 1:3.5 था टारगेट, 1:3 भी हम कैप्चर कर लेते हैं तो हमारे लिए काफी अच्छा रिस्क मैनेजमेंट वो हो जाता है। अब अलग टाइम फ्रेम पे डिस्कस करने के लिए हम 1 मिनट टाइम फ्रेम पे आ चुके हैं। यहाँ पे भी कुछ एग्जांपल्स चेकआउट कर लेते हैं। जैसा कि कुछ लोगों के मन में एक क्वेश्चन आ सकता है कि सारी important conditions, risk reward, target, stop loss वगैरह तो हमने देख लिए, पर टाइम फ्रेम हमें क्या पिक करना है? तो टाइम फ्रेम हम अपनी सूटेबिलिटी के हिसाब से कुछ भी पिक कर सकते हैं। Smart Money Concept का सिंपल सा एक बेसिक रूल यही है, चाहे कोई भी सेटअप हो, कि जितना बड़ा टाइम फ्रेम रहेगा उतना वो एक्यूरेसी उसकी ज्यादा रहती है। पर सिमिलरली वहां पे स्टॉप लॉस और टारगेट भी फिर हमें बड़े-बड़े देखने को मिलते हैं।
और जितना छोटा हमारा टाइम फ्रेम रहेगा उतना ही वहां पे एक्यूरेसी हमारी थोड़ी कम हो जाती है और स्टॉप लॉस टारगेट भी हमारे कम हो जाते हैं। तो हर टाइम फ्रेम के अपने फायदे नुकसान हैं, अपने हिसाब से हम अपनी सूटेबिलिटी के हिसाब से पिक कर सकते हैं। जैसा यहाँ पे हमें क्या देखने को मिल रहा है कि लोअर हाइज लोअर लोज बनाता हुआ प्राइस एक्शन चल रहा है वन मिनट टाइम फ्रेम पे। तो ऐसे टाइम पे जब भी मार्केट अपना हाई क्रॉस करेगा, यहाँ पे जैसे यहाँ पे इंड्यूसमेंट करता हुआ नजर आया, तो उस टाइम पे हमें फटाफट से जूम करके चेकआउट करना है कि क्या यहाँ पे SCOB अप्लाई होता हुआ नजर आ रहा है या फिर नहीं। जैसे यहाँ पे तो साफ साफ हमें देखने को मिल रहा है जो पहली कैंडल लगी उसका हाई तो मार्केट क्रॉस नहीं कर पाया, दूसरी कैंडल लगी उसका भी हाई मार्केट क्रॉस नहीं कर पाया। ये ऐसा कोई हमारा प्रॉपर एक रूल नहीं है, पर पर्सनल एक्सपीरियंस के साथ आपको बता रहा हूं कि इमीडिएटली अगर इंड्यूसमेंट होते ही वहीं कहीं पे उस एरिया में हमें मिल जाता है तब तो ठीक है, पर यहाँ पे जैसे प्राइस गिरना चालू कर दिया तो यहाँ पे हमें मिला ही नहीं, तो यहाँ पे हमें इग्नोर कर देना है। जबरदस्ती यहाँ पे प्राइस गिरता गिरता नीचे आ जाए फिर वहां पे हम कहीं पे अप्लाई करने की कोशिश कर रहे हैं, ऐसा हमें बिल्कुल भी नहीं करना है। तो ऐसा भी कभी कभी आपको देखने को मिलेगा कि यहाँ पे प्रॉपर इंड्यूसमेंट वगैरह सब था, पर यहाँ पे ये अप्लाई होता हुआ नजर नहीं आया है। अब थोड़ा सा आगे हम चलते हैं वन मिनट टाइम फ्रेम पे, तो हमें यहाँ पे क्या देखने को मिल रहा है कि हायर हाइज हायर लोज के स्ट्रक्चर में मार्केट यहाँ पे बना हुआ है। तो मार्केट यानी कि अप साइड पे अप ट्रेंड में चलता हुआ जा रहा है। तो अप ट्रेंड में हमें क्या ध्यान रखना है कि जब भी प्राइस अपने इंटरनल लो को ब्रेकडाउन करेगा, इंड्यूसमेंट क्रिएट करता हुआ नजर आएगा, तब हमें वहां पे चेकआउट करना है कि क्या SCOB लगता हुआ नजर आ रहा है या फिर नहीं। यहाँ पे जैसा आपको देखने को मिलेगा कि यहाँ पे इस कैंडल के नीचे की यहाँ पे liquidity sweep हुई है और अगली कैंडल के ऊपर यहाँ पे मार्केट क्लोज भी कर रही है। तो इस तरह से इस वाली कैंडल को हमें SCOB as a SCOB mark कर लेना है। उसके बाद हमें वेट करना है कि क्या प्राइस इस पर टैप करता है या नहीं। कभी-कभी इमीडिएटली टैप कर देगा, कभी-कभी थोड़ी देर बाद टैप करेगा, पर जितनी देर बाद टैप कर रहा है उसकी एक्यूरेसी उतनी कम होती हुई जाएगी। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट बताने के लिए ये कंडीशन मैंने आपको एक्सप्लेन करी है। जैसा आप यहाँ पे देख सकते हैं कि प्राइस अगर इमीडिएटली जैसे थोड़ी देर में यहाँ पे ये कैंडल आ जाती है, थोड़ा बहुत ऊपर जाके वापस यहीं पे आ जाता, यहाँ कहीं पे थोड़ा इमीडिएटली आ रहा है प्राइस, तब उसकी एक्यूरेसी ज्यादा अच्छी रहती है। फिर बहुत आगे जाके अगर वो आ रहा है तो फिर उसकी वैलिडिटी उतनी ज्यादा नहीं रहती है। तो अगर इस टाइप का कोई दूर जाके हमें केस देखने को मिल रहा है तब हमें उसे इग्नोर कर देना है आराम से। अब एक और एग्जाम्पल को हम यहाँ पे देखते हैं तो प्राइस अच्छा खासा अप ट्रेंड में बना हुआ था, स्ट्रक्चर यहाँ पे अप ट्रेंड में हमें देखने को मिल रहा था, जहां पे market higher highs higher lows बनाता हुआ चल रहा है। तो इस तरह से यहाँ पे एक बार प्राइस ऊपर जाने के बाद यहाँ पे एक स्विंग लगाया, वापस से ऊपर निकला, यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट हमारा स्विंग लगी हुई थी, वापस से नीचे आया, वापस से ऊपर निकल गया, तो यहाँ पे वापस से एक और स्विंग लगी हुई थी। तो अब यहाँ पे आपको क्या देखने को मिल रहा है कि यहाँ पे एक प्रॉपर इंड्यूसमेंट क्रिएट होता हुआ नजर आया है। पहली कंडीशन हमारी टिक हो जाती है कि अप ट्रेंड के चार्ट में हमने यहाँ पे एक लो को ब्रेकडाउन करा है, इंड्यूसमेंट टाइप यहाँ पे क्रिएट होता हुआ नजर आ रहा है। उसके बाद हमें क्या चेकआउट करना है कि क्या यहाँ पे कैंडल की liquidity sweep हुई है, तो हाँ यहाँ पे liquidity भी स्वीप होती हुई हमें नजर आ रही है, पर अगली कैंडल के ऊपर मार्केट यहाँ पे क्लोज नहीं कर पाया। तो फिर हमें क्या करना था, वेट करना था उसके अगली कैंडल का। उसके अगली कैंडल में भी मार्केट इस हाई के ऊपर क्लोज नहीं कर पाया। जैसा मैंने आपसे सेकंड वेरिएशन में कहा था कि यहाँ पे एक यहाँ पे जैसे liquidity sweep होती हुई नजर आई, उसके बाद यहाँ पे हम क्लोज नहीं कर पाए। अगली कैंडल में चेकआउट करा, उसमें भी क्लोज नहीं कर पाए, और गलती से हमने क्या करा, वापस से लो को यहाँ पे ब्रेकडाउन करना चालू कर दिया। तो फिर हमें वापस से शुरुआत से पूरी कंडीशन लगा के देखनी होगी पहली कंडीशन से।
तो हम यहाँ पे अगर वापस से लगाना चाह रहे हैं तो ये हमें गलती नहीं करनी है कि यहाँ पे हमने liquidity निकाल दी इस तरह से, उसके बाद यहाँ क्लोज नहीं करा, यहाँ क्लोज नहीं करा, पर थर्ड कैंडल में जाके एक छोड़ा, दूसरा छोड़ा, तीसरी कैंडल में जाके हम क्लोजिंग देख रहे हैं। ये गलती हमें नहीं करनी है, क्योंकि यहाँ पे क्या हुआ है, पहले ही यहाँ पे liquidity sweep हुई थी, यहाँ पे क्लोजिंग का वेट कर रहे थे और यहाँ पे वापस से नीचे जाना चालू कर दिया है, liquidity वापस से यहाँ पे नीचे हटाना चालू कर दिया है। तो जो यहाँ पे बायर्स बैठे हैं वो उतना स्ट्रेंथ यहाँ पे शो नहीं कर पा रहे हैं। तो हमें फिर से वापस से फर्स्ट कंडीशन से अप्लाई करना है। तो फर्स्ट कंडीशन कैसी कि यहाँ पे मार्केट ने एक कैंडल बनाई, इसके लो के नीचे यहाँ पे liquidity sweep होनी चाहिए, जो कि हमें कहीं भी होती हुई नजर ही नहीं आई, इसलिए यहाँ पे इस तरह से हमें अप्लाई नहीं करना है। अब जैसा कि हमने ये तो देख लिया कि liquidity sweep के साथ साथ अगर हम SCOB को लगा लेते हैं तो हमारी एक्यूरेसी काफी ज्यादा बढ़ जाती है और बहुत ही इजी कंसेप्ट है SCOB, जो कि हमें एक अच्छी एंट्री प्रोवाइड कराने में हेल्प कर देता है। तो ये तो हमने डिस्कस कर लिया, पर यहां पे जब प्राइस Order Block पे टैप करता है, इस तरह से इंड्यूसमेंट क्रिएट करके Order Block पे टैप करता है, तब भी हम यहां पे साथ के साथ SCOB प्लेस करके अपना SCOB वाला कंसेप्ट लगा के इसकी भी एक्यूरेसी को और अच्छे से एनहांस कर सकते हैं। Order Block के साथ SCOB लगाने से हमें बेनिफिट क्या मिलता है कि जो हमारा ये बड़ा सा यहाँ पे इस तरह से स्टॉप लॉस बन रहा था, लेट सपोज हमें यहाँ पे Order Block पे एंट्री लेनी है तो यहाँ पे हम एंट्री लेंगे और इसके ऊपर हमारा स्टॉप लॉस रहता, तो इस स्टॉप लॉस को हम अपना छोटा कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं? इसके साथ अपना SCOB लगा के। तो जो आप लोगों के डाउट बने रहते हैं कि सर हमारा Order Block पे स्टॉप लॉस कभी-कभी काफी बड़ा बनता है, तो उसको हम छोटा कैसे कर सकते हैं, यानी कि उसमें एक रिफाइंड एंट्री किस तरह से ढूंढ सकते हैं, तो उसको हम साथ में SCOB लगा के देख सकते हैं। अगर इस बारे में भी आप डेडिकेटेड वीडियो चाहते हैं तो कमेंट करके बता सकते हैं। आप में से सफिशिएंट लोग अगर इस बारे में जानने में इंटरेस्टेड होंगे तो अगली वीडियो में हम इस चीज को डिस्कस करने की कोशिश करेंगे, जहां पे Order Block के साथ कैसे SCOB लगाया जाता है और कैसे हम एक रिफाइंड एंट्री प्लेस कर सकते हैं जहां पे स्टॉप लॉस हमारा कंपैरेटिवली छोटा हो जाएगा, उस बारे में हम डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। इस वाले वीडियो पे अगर 4000 लाइक्स हो जाएंगे और आप सफिशिएंट लोग कमेंट करते हैं कि आपको Order Block प्लस SCOB वाली एंट्री को समझना है, तो मैं आपके लिए वो वीडियो बना के अपलोड कर दूंगा, क्योंकि उसमें काफी ज्यादा एफर्ट्स लगने वाले हैं इस वीडियो से भी कहीं ज्यादा। सो सिंपली आप फ्री ऑफ कॉस्ट इस तरह के एडवांस Smart Money Concept समझने में इंटरेस्टेड हैं तो सिर्फ आपको लाइक और कमेंट करके बताना है। होपफुली इस वीडियो से आपको कुछ ना कुछ इंपॉर्टेंट लर्निंग पॉइंट जरूर मिले होंगे, कुछ ना कुछ सीखने को जरूर मिला होगा। अगर अच्छा लगा हो आपको वीडियो तो भी आप लाइक और कमेंट करके अप्रिशिएट कर सकते हैं, या कुछ आपका फीडबैक हो, कुछ आपकी क्वेरीज हो तो उस रिगार्डिंग भी आप कमेंट करके बता सकते हैं। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.